बिसमिल्लारों रोहीम, अस्सलाम लेकुम फ्रेंड्स आपका पैरे दोस्त मुहम्मद शेहबास राम आलिवान शिक्स टेट गेमिंग चल्से तो दोस्तों आज की इस नई उडियो मैं आपको बताऊंगा कि आप हर रोच 40 प्लाटीनियम किस तरह हासल कर सकते हैं और साथ मैं आपको बताऊंगा जो आप 40 प्लाटीनियम यानि के डेली मिशन से जो आप क्यों नहीं हासल कर पा रही है सब चीज़ें आपको मैं डिटेल के साथ बताऊंगा एक एक चीज़ एक स्प्लेन करके बताऊंगा अगर आपने ये वीडियो शुरु से लेकर जास तक देख ली तो आपके तमाम कंसेप्ट प्लाटीनियम के हिवाले से कंप्लीट हो जाएंगे यानि के इसके इलावा आपको कोई और दूसरी यूटूब के ओपर वीडियो देखने की जुरुरत नहीं पड़ेगी तो वीडियो की तरफ चलने इस पहले आपसे एक चोटी से गुजारिश है आप इस वीडियो को लाइक करने और साथ ही एक कमेंट करने अगर आप इस चैनल को उपर नहीं तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर तो साथ जो बैल आइकन इसे करने प्रस ताके हर आने वाली मजीड जो इंट्रेस्टिंग वीडियो और टेवली से त्री से रलेटीड आपके पास से सबसे पहले नॉट्सकेशन पहुंसे के तो चलते हम अपने वीडियो के तरफ बगायर टाइम को जाय करते हैं तो यहां पर नंबर वन पर मैं आपको बता दूँ विद प्रू इंकरीज नहीं कर रहें जब तक आप अपने लीग ऑफ चैम में अपनी पोजिशन को अपने बैज को इंकरीज नहीं करेंगे तो आपको 20 प्लाटिनियम यानि का डबल रिवाड के साथ 40 प्लाटिनियम कभी नहीं मिलेंगे तो यहां पर मैं आपको यह विद प्रूफ बात कर कर दिखाऊंगा तो यहां पर आप अपने मॉइल स्क्रीन को पर भी देख रहे हैं इन्होंने कुछ और डेब्ली सथरी ने हमें इजी करकर दे दिया है जो सेजनल रिवाड जिसे हम कहते थे तो यहां पर इन्होंने हमें मन्थली अब दे दिया है मन्थली बेसिज को मैक्सिमम कुतने प्लाटिनियम आप हासल कर सकते हैं ठीक है दोस्तों यहां पर नंबर वान पर मैं आपको यह बता रहा हूँ कि आपने आज से ही अगर अभी तक आप लीग ऑफ चैम में अपने पोजिशन टॉप 20 में नहीं बनाते तो आपका बैज डिक्रीज हो जाता है जी मैं है तो आपको हफते में एक दिन या दो दिन ही प्लाटिनियम 40 मिलेंगे अगर आप डिफिकल्टी 2 से 3 तक है तो 2 से 3 दिन आपको मिलेंगे लेकिन अगर आप डिफिकल्टी यानि के बैज नंबर 11 से लेकर 15 तक है आपको हफते में 3 से 4 दिन डिफिकल्टी 3 में 40 कि जो चे दिन होगे आपको week में 20 platinum मिलेंगे जो आप देखकर 40 double reward देखकर 40 आप अपने platinum कर सकते हैं तो यहां पर आप अपने mobile screen को ओपर देख सकते हैं कि मैं challenger 1 पर हूँ तो मुझे महिने के 1200 platinum मिलते हैं तो अगर आप 1200 को देख सकते हैं नीचे आप देख सकते हैं earn a monthly maximum of 1200 throw a daily mission while in challenger यानि कि यह कह रहे हैं कि जो 1200 आप platinum daily mission से आप हासल कर सकते हैं कि एक month में 1200 को अगर आप तक्सीम करते हैं 30 पर तो वो एक दिन के 40 platinum ही बनते हैं तो इसी तरह अगर आप अपने badge को increase करते जाएंगे तो लास्ट में आप अगर गुगली में आ जाते हैं, गुगली बैज में आ जाते हैं, तो आपको एक दिन में दियां, दूस्तों, एक दिन में 80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80-80- आप अपने हर चीज को unlock कर पाएंगे कि आपको ज्यादा सज्यादा platinum मिलेंगे तो आप 2 पर आपको बता हुआ, कि किस तरहां सी WCC 3 में daily mission के इलावा किस तरहां से जो है platinum को आप अप है स्वावतिistles कर सकते हैं, तो आपको 13 platinum मिलेंगे एक match जीतने के जी हां दोस्तों इसी तरह अगर आप कोई और tournament खुलते हैं open करते हैं जैसा कि आप अपने mobile screen को पर देख रहे हैं आपको 6 platinum मिलेंगे इसी तरह आप Pakistan Super League में आपको 7 platinum हर match जीतने पर और इसी तरह अगर आप Great Uzi Bash को आप unlock करते हैं इसमें आपको 6 platinum पर match में मिलेंगे तो अब आप मजीद जैसे आप इशेक आपको open करते हैं unlock करते हैं यहां पर आपको 6 match मिलेंगे हर match के आप हिसाम लगा लें आपको एक match जीतने के ऊपर 13 platinum मिलेंगे तो 13 को आप 6 से multiply कर लें तो तक्रीबन 78 platinum मिलते हैं जितना से हमने unlock किया है तो इस तरह आप platinum को daily mission के लावा भी earn कर सकते हैं और इसके बाद number 3 पर आपका carrier mood अगर unlock है तो आप carrier mood में भी platinum को earn कर सकते हैं मिसाल के तोर पर अगर आप एक domestic world cup जीते हैं तो उसमें आपको प्लचास reward platinum मिलेंगे इसी तरह आपको मैंने जितने steps थे डिप्डियो से 3 game के अंदर जिसतने steps से मकमल तोर पर आपको मैंने तरीके बता दी हैं अब आपको मजीद videos देखने की जूरत नहीं हैं जिन instructions का मैंने आपको बता दी अगर आप इनको follow करते हैं regular basis को उपर league of champ में सब से man factor है league of champ अगर आप league of champ को regular basis को उपर अपने badge increase नहीं करेंगे तो आप ज्यादे स ज्यादा platinum हासल नहीं कर पाएंगे तो दोस्तों के राज के हमारी वीडियो अच्छी लेगे वीडियो को लाइक करें एक अच्छा सा कमेंड कर देता कि हमें motivation मिस्ट गए तो मिलते हैं कि इस नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुदाफिस